हेलो फ्रेंड्स, ये है सहजन जिसको मोरिंगा के नाम से भी जाना जाता है। इसके अनेकों फ़ायदे हैं। आज मैं बताऊंगी इसके बालों के लिए फ़ायदा। तो देखिएगा इसका, ये इसके फ्लावर हैं जो कि बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाई जाती है और इसकी फलियां की भी काफ़ी सब्जियां बनाई जाती हैं। और ये दर्द के अंदर बहुत अच्छा साबित होता है। भैया हमारी बॉडी में दर्द हो तो इसकी सब्ज़ी वगैरह खाने से दर्द में राहत मिलती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसके पत्ते ले लेना है सहजन के। इनको पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है आपको अच्छे से। और इस वॉश करने के बाद में क्या करेंगे, इसको सूती टॉवेल से भी इसको पोंछ लेना है। पोंछ के आपको इसके पत्तों को तोड़कर एक सूती कपड़ा लेंगे। इसके अंदर आपको इनकी जो पत्ती हैं पोंछे डस्ट वगैरह साफ़ करके अच्छे से इस कपड़े के अंदर लपेट कर आपको इसे धूप में नहीं सुखाना है। आप इसको सुखा लेंगे फ़ैन के नीचे, रूम में ही आप इसको सुखा लेंगे। आप इसको फ़ैन के नीचे दो दिन के लिए रख देंगे तो ये सूख जाएगा। दो दो से तीन दिन में ये अच्छे से सूख जाएगा। धूप में नहीं सुखाना है फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो देखिएगा दो दिन बाद में अच्छे से सूख गया है मेरा। अब हमें क्या करना है कि इसके पत्तों को अलग करने लेना है और जो मोटी डंडियाँ है ना उसको हटा देंगे। हाँ, तो मोटी डंडी से क्या है कि इसमें कचरा सा आ जाएगा, तो इसलिए इसकी डंठल है ना ये हटा देने हैं और इसके पत्ते पत्ते हमें रख लेना है। इस तरीके से, जिस तरीके से मैं करती हूँ एक एक करके इसी तरीके से हमें ये सारे साफ़ कर लेना है। उसके बाद में करेंगे, एक लेंगे मिक्सर जार लेंगे और इसमें इसको हमें पीस लेना है। आप अच्छे से लेंगे, मतलब थोड़ा ज़्यादा ले लेंगे क्वांटिटी। इसकी मैंने बहुत थोड़ी क्वांटिटी ली थी, फिर भी मेरा टाइम लगा था, पर ये पीस गया था अच्छी। और क्या इसका हमें चूरन बनाना है, है ना। तो इसको पीसने के बाद देखिए इस तरीके से हमें ये चूरन बना लेंगे। और जैसे ही इसकी ये मोटी डंडे हैं ना, इसको हमें हटा देना है। इसकी क्वांटिटी आप ज़्यादा रख लीजिएगा और इसका चूरन बना के आप एक कांच के जार में अब इसको रख सकते हैं। और उसके बाद में इस डंडे को हटा के और सुबह शाम एक एक चम्मच आप गर्म पानी के साथ लेंगे ना, तो आपको पेट की सभी समस्या से राहत मिलेगी। आप डायबिटीज़ है में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है ये। अगर गैस की प्रॉब्लम है उसमें भी ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। पेट बढ़ती हुई तोंद को भी ये कम करता है। आपका वेट लॉस में भी बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। तो चलिए <clears throat> ये था हमारा चूर्ण। अब हम बनाएंगे इसकी टी। आपने ग्रीन टी भी बहुत पी होगी, लेमन टी भी आपने बहुत पी होगी। तो अब बनाएंगे हम मोरिंगा टी, यानी कि सहजन टी। तो देखिएगा एक पैन में मैंने लिया है एक गिलास पानी और उसके अंदर ये पत्ते डाले हैं और इनको अच्छे से उबाल लिया है। उबाल के इसका कलर जब हल्का येलो हो जाए ना, तब उसको हम एक कप में छान लेंगे ठंडा करने के बाद, है ना। ठंडा करने के बाद इसको छानना है, हल्का गुनगुना ही रखना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है इसको।
आप इसको या तो आप इसको इसी तरीके से सिप सिप करके पियेंगे तो बहुत फ़ायदेमंद है। ये वेट लॉस में बहुत अच्छा साबित होता है और जिसको शुगर है ना, उसके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। और आपकी बॉडी में घुटनों में पेन है, बॉडी के अंदर पेन है तो आप इसको एक काम कीजिएगा, इस चाय के अंदर आप एक चम्मच शहद मिला देंगे। तो देखिएगा इस तरीके से मैंने शहद मिलाया है और शहद मिलाने के बाद में इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो आपको इसी तरीके से एक टी आपको सुबह सुबह खाली पेट पी लेनी है। तो इससे आपकी बॉडी में, घुटनों में पेन है ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ये तो इतना रामबाण इलाज है ना, आप तीन दिन इसको पी के देखिएगा, आपके घुटनों का पेन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो देखिएगा ये थी हमारी मोरिंगा टी, आप बनाइए एक बार और पिएगा ज़रूर। अब हम बनाएंगे बालों के लिए तेल। तो देखिए जिसके बाल झड़ रहे हैं ना, उसके लिए फ़ायदेमंद है। और ये फ्रेंड्स एक सप्ताह के बाद में आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, ज़्यादा झड़ रहे हैं, डेंड्रफ है, दो मुँहे बाल हो रहे हैं, रूसी है, उन सभी समस्याओं को दूर करेगा। तो देखिए आपको लेना है चार चम्मच नारियल का तेल। उसके बाद में जितना हमने चार चम्मच नारियल का तेल लिया था ना, उसी चार चम्मच ही हम लेंगे अरंडी का तेल, यानी कि कैस्टर oil. अरंडी का तेल लेना है हमें चार चम्मच। उसकी क्वांटिटी बरोबर लेनी है दोनों तेल की, नारियल का और अरंडी का, दोनों के तेल हमें बरोबर लेना। अब क्या करना है हमें, जैसे मोरिंगा के पत्ते हैं ना, <clears throat> सूखे पत्ते नहीं होने चाहिए, गीले ही होने चाहिए। ये एक एक करके हमें एक बाउल, यानी कि जितना तेल है ना उसके अंदर हम इसे डीप कर देंगे। पूरे तेल के अंदर इन पत्तों को अच्छे से डीप कर देना है। देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से डुबो दूंगी। अब इसके बाद में हमें लेंगे एक चम्मच ऑनियन सीड्स। ये ऑनियन सीड्स क्या है कि बालों को काला करते हैं। फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसमें अच्छे से मिला देंगे मोरिंगा के पत्ते और ऑनियन सीड्स को इस तेल के अंदर मिलाकर। और आपको ये मिलाना है कांच की बाउल के अंदर ले लीजिए, कांच का कोई भी कंटेनर ले लीजिए, बनाना आपको कांच के ही अंदर है। मेरे पास तो ये केचप का था, सॉस का, तो मैंने उसके अंदर ये बना लिया है। और इसको क्या करेंगे, अब चार से पाँच दिन के लिए आप इसको धूप में रख देंगे। चार से पाँच दिन इसकी धूप लगाएंगे और इसको ओनियन सीड्स है ना, इनको कलर छोड़ने देंगे। कलर छोड़ने के बाद में देखिएगा इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो देखिए मैंने पाँच से सात दिन इसको धूप में रखा, थोड़ा लेट हो गया था, चार दिन में नहीं संभाल पाई थी। तो देखिएगा इसका कलर बिल्कुल ब्लैक हो गया है। अब ये क्या है कि ब्लैक है ना, हमारे बाल जो वाइट बाल है ना उनको ये ब्लैक करेगा। ऑनियन सीड्स का ये कलर हमारे बाल जो वाइट बाल है ना उसको करेगा। तो अब हमें इसको यूज कैसे करना है, देखिए सबसे पहले हमें अपने बालों में कंघी कर लेनी है। <clears throat> कंघी करने से क्या है कि हमारा ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, बाल झड़ना बंद हो जाता है। तो इस तरीके से आपको पहले कंघी करना है अच्छे से।
कॉन्क करने के बाद में आपको एक बाउल के अंदर लेंगे ये तेल और इस तरीके से देखिएगा मालिश कर लेना है। और मालिश बाल है उनकी जड़ों के अंदर ही आपको ये तेल रमाना है। फ्रेंड्स, आप इसको सात से आठ दिन लगातार रेगुलर यूज करोगे ना, सात से आठ दिन में आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, बिल्कुल भी बाल नहीं झड़ेंगे। आप खुद कमेंट बॉक्स में आके बोलोगे कि दीदी आपने तेल बताया था, रियली बहुत ही फ़ायदेमंद था। मैं जिस दिन लगा रही थी ये तेल तो मेरे हस्बैंड के बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे थे। उसके छः सात दिन बाद में भी मैं मालिश कर रही हूँ, अब उनके बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो चुके हैं। इसी तेल से ही बालों की ग्रोथ बढ़ेगी और इनके बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। तो इसीलिए प्लीज़ आप भी ये एक बार तेल बनाइएगा, इसको लगाइएगा और आपका अनुभव मेरे साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको भी फ़ायदा हो रहा है क्या इस तेल से। और रियली बहुत ही अच्छा बढ़िया तेल है, बहुत फ़ायदेमंद है, आप घरेलू चीज़ हैं, आप भी इस तरीके से उन्हें, और इससे बाल भी काले होंगे। पर फ्रेंड्स आपको बताऊं, आपको तीन से चार महीने आप इसको रेगुलर यूज करोगे ना, तब जाके आपको वाइट बाल ब्लैक में बदल जाएंगे। तो देखिएगा इनके, देखिए इतनी, जिस दिन मैं यूज कर रही थी ना इसको, देखिए इन, इनके बाल इतने झड़ रहे थे, काफ़ी झड़ रहे थे बाल, लेकिन अब झड़ना बंद हो चुके हैं, अब नहीं झड़ते हैं इतना। देखिएगा मेरे हाथों पे बाल ही बाल हो रहे हैं इनके, काफ़ी झड़ रहे थे, इसीलिए मैंने ये तेल बनाया था। और अब बिल्कुल झड़ना बंद हो गया। तो अब फ्रेंड्स आपको रखना कैसे, ये कांच के बाउल के अंदर ही रखना है, इस तेल को निकालना नहीं है। ये ओनियन सीड्स भी इसी के अंदर डीप रखेंगे और ये पत्ते भी इसी के अंदर डीप रखेंगे। तो आज का मेरा वीडियो यही था। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।